दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों, आज हमारी भूगोल की सीरीज का ये दसवां पार्ट है और आज हम इस वीडियो में ज्वालामुखी से रिलेटेड एमसीक्यू देखने वाले हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वॉल्व कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ज्वालामुखी। ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वॉल्व कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखियों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन देखते हैं। यह पृथ्वी की क्रस्ट की एक नली होती है जिसके माध्यम से भूगर्भ की पिघली चट्टानें तथा अन्य पदार्थ बाहर आते हैं। तो ऑप्शन ए सही है। अक्सर इनकी नली के चारों ओर गोल कीपाकार पहाड़ी अथवा पर्वतीय भाग का विस्तार हो जाता है। तो ऑप्शन बी भी सही है। ज्वालामुखी जागृत, प्रसुप्त या शांत तथा मृत तीन प्रमुख प्रकारों में वर्गीकृत किए जाते हैं। तो ऑप्शन सी भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सी आंसर होगा, उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी के उन तीन वर्गों में शामिल नहीं है जो उनके उद्भव की आवृत्ति के आधार पर वर्गीकृत किए गए हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यौगिक ज्वालामुखी। अगला क्वेश्चन है, किस ज्वालामुखी में अक्सर उद्गार होती रहती है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जागृत ज्वालामुखी। जागृत ज्वालामुखी में अक्सर उद्गार होते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस ज्वालामुखी में ऐतिहासिक काल से उद्गार नहीं हुए हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मृत ज्वालामुखी। इनमें ऐतिहासिक काल से कोई उद्गार नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन है, लंबे समय तक शांत रहने के पश्चात विस्फोट होने वाला ज्वालामुखी क्या कहलाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सुसुप्त ज्वालामुखी। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की पपड़ी की ठोस चट्टानों के नीचे जो पिघला हुआ पदार्थ होता है जो कभी-कभी ज्वालामुखी के उद्गार के साथ धरती के ऊपरी तल पर आ जाता है, उसे क्या कहते हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मैग्मा। अगला क्वेश्चन है, पहले अश्रु की उत्पत्ति कब होती है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ज्वालामुखी उद्गार के समय पहले अश्रु की उत्पत्ति होती है। अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी में जल वाष्प के अलावा मुख्य गैसें होती हैं। इसका सही आंसर होगा option number C, carbon dioxide, hydrogen और नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी उद्गार के फलस्वरूप प्राप्त लावा एवं धरातलीय चट्टानों के टुकड़े को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पायरोक्लास्ट। अगला क्वेश्चन है, क्रेटर तथा कोल्डेरा स्थल आकृतियां निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ज्वालामुखी क्रिया से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थल आकृति ज्वालामुखी क्रिया से संबंधित नहीं है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, फ्योर्ड, जबकि क्रेटर, कोल्डेरा और गैसर यह ज्वालामुखी क्रिया से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थल आकृति का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से नहीं होता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विसर्प। इसका निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से नहीं होता है, जबकि लावा पठार, सिलतरा डाइक, लावा मैदान यह ज्वालामुखी क्रिया से इनका निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, डाइक क्या है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ज्वालामुखी निर्मित आंतरिक स्थलाकृति। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोल्डेरा संबंधित है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ज्वालामुखी से। कोल्डेरा ज्वालामुखी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा महाद्वीप है जहां एक भी ज्वालामुखी नहीं है? इसका सही आंसर होगा option number A Australia. Australia में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। अगला क्वेश्चन है, अग्निवलय किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी प्रशांत परिमेखला को अग्निवलय कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लेखोलिथ संबंधित है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ज्वालामुखी से। लेखोलिथ ज्वालामुखी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, पैंट पोर्ट के विषय में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन देखते हैं, ज्वालामुखी क्षेत्रों का एक छिद्र जिससे गर्म एवं गहरे रंग का द्रव्य कीचड़ बाहर निकलता है, तो ऑप्शन ए सही है। इसके साथ सामान्यतः गैसर पाए जाते हैं, तो ऑप्शन बी भी सही है। पैंट पोर्ट यूएसए के येलोस्टोन नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, यह कथन भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक जागृत ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रशांत महासागर के आसपास। अगला क्वेश्चन है, विश्व की अधिकांश ज्वालामुखी घटनाएं घटित होती हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विनाशात्मक प्लेट किनारों पर। अगला क्वेश्चन है, विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन है, प्रशांत महासागर के चारों तरफ स्थित ज्वालामुखी की पेटी को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अग्नि श्रृंखला, जिसे अग्निवलय भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी परिप्रशांत पेटी में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण नहीं है? इसका सही आंसर होगा option number C Mount Black. यह ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण नहीं है, जबकि माउंट एटना जो कि इटली में है और माउंट फ्यूजियामा जो कि जापान में है और माउंट किलिमंजारो जो कि तंजानिया अफ्रीका में है, यह ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इक्वेडोर में, जो कि साउथ अमेरिका में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, स्ट्रोम्बोली किस प्रकार का ज्वालामुखी है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जागृत। स्ट्रोम्बोली यह जागृत प्रकार का ज्वालामुखी है। अगला क्वेश्चन है, मृत ज्वालामुखी किलिमंजारो किस देश में स्थित है? इसका सही आंसर होगा option number B Tanzania. Tanzania Africa महाद्वीप में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? इसका सही आंसर होगा option number B Japan. Fujiyama Japan देश का ज्वालामुखी पर्वत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भूमध्य सागर का लाइट हाउस कहते हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सिसिली का स्ट्राम्बोली। इसे भूमध्य सागर का लाइट हाउस या भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।